Hello students, Selection Academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे Jurisprudence के वन लाइनर्स की। एलएलएम एंट्रेंस में वन लाइनर्स का बहुत बड़ा रोल है, चाहे क्लैट पीजी हो, आईलेट पीजी हो या डीयू एलएलएम हो या फिर कोई भी एलएलएम एंट्रेंस टेस्ट क्यों ना हो। इस वीडियो में आ, हम सिर्फ Natural School और Philosophical School के जूरिस्ट के बारे में बात करेंगे जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो में मैंने मिडिल एजेस के जूरिस्ट को इंक्लूड नहीं करा है, जैसे थॉमस एक्विनास और अगस्तीन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है और आप किसी और स्कूल का वन लाइनर भी चाहते हैं तो कमेंट करके हमें बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन पहले आपको मिले। वैसे हम Spotify पर भी अवेलेबल हैं, आप चाहें तो ये ऑडियो में भी सुन सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सा स्कूल कब शुरू होता है। अक्सर स्टूडेंट Natural School और Philosophical School में कंफ्यूज हो जाते हैं, पर ये दोनों स्कूल अलग-अलग टाइमलाइन को बिलोंग करते हैं। इन स्कूल्स की टाइमलाइन को समझने के लिए हमें सारे स्कूल्स चार पार्ट्स में बांटने होंगे। पहला पार्ट है एंशिएंट, सेकंड पार्ट है मिडल एजेस, थर्ड पार्ट है रेनेसांस पीरियड और फोर्थ पार्ट है मॉडर्न एजेस, जो फर्दर दो पार्ट में पढ़ा जाएगा, nineteen century and twenty century. Ancient time, ancient time period जो है उसमें जो स्कूल हम डिस्कस करते हैं वो है Natural School. मिडल एजेस में जो स्कूल आता है वो है डिवाइन लॉ स्कूल और रेनेसांस पीरियड में जो स्कूल आता है उसे बोलते हैं Philosophical और एथिकल स्कूल। मॉडर्न पीरियड में जब हम नाइनटीन सेंचुरी मॉडर्न पीरियड पढ़ते हैं तो उसमें आते हैं analytical school, historical school, sociological school. Twentieth century जब हम मॉडर्न पीरियड में जाते हैं तो उसमें हम बेसिकली पढ़ते हैं लीगल रियलिज्म के बारे में, जिसमें हम uh, दो पर्टिकुलर पॉइंट्स को ज़्यादा डिस्कस करते हैं। Number one American realist school और दूसरा है स्वीडन का उपसला स्कूल। तो Jurisprudence में टोटल सात स्कूल्स हैं। चलिए अब ये भी जान लेते हैं कि ये किस कंट्री को बिलोंग करते हैं, इनका मेन थीम क्या है और इनके मेन प्रोपाउंडर्स कौन हैं। Natural law school ancient Greece और एंशिएंट रोम को बिलोंग करता है। इनका थीम है इम्यूटेबल राइट्स का और इसके मेन प्रोपाउंडर है अरिस्टोटल। Philosophical और एथिकल स्कूल मिडल एजेस के बाद जो रेवोल्यूशन हुई है यूरोप में, ये यूरोप को बिलोंग करता है। बेसिकली इसका जो थीम है वो है separation of state and religion. इसके जो मेन फोर रनर हैं वो है हुगो ग्रोटियस और जो इसके father of modern philosophical ethical school है वो है Immanuel Kant. Analytical school England को बिलोंग करता है। इसका जो मेन थीम है वो है utilitarian, legal positivism and sovereignty. इसके जो मेन फॉर रनर हैं वो है जर्मी बेंथम और father of analytical school is John Austin. Historical school France, Germany और इटली को बिलोंग करता है। इसका मेन जो थीम है वो है कस्टम। इसके जो फोर रनर हैं वो है मॉन्टेस्क्यू और इसके जो father of modern historical school है वो है सेविग्नी।
सोशोलॉजिकल स्कूल फ्रांस को बिलोंग करता है। थीम है इसका लॉ एंड सोसाइटी का। फोर रनर है इसके मॉन्टेस्क्यू और इसके जो father of modern sociological school है वो है एरिंग। अमेरिकन रियलिस्ट नाम से ही क्लियर है, यूएसए को बिलोंग करता है। बेसिकली ये एनालिटिकल और सोशोलॉजिकल स्कूल को मिक्स करके इसका थीम रहता है और इसके जो मेन प्रोपाउंडर हैं वो है John Chipman Gray. Uppsala school और स्कैंडिनेवियन स्कूल स्वीडन को बिलोंग करता है। Behaviour of man in society पर इसका मेन थीम रहता है और इसके जो प्रोपाउंडर हैं वो है Axel Hagerstrom. As far as natural और एथिकल स्कूल इज़ कंसर्न, इसका जो सोर्स है जैसे हमने डिस्कस कर लिया है, एंशियंट ग्रीस और एंशियंट रोम है और रेनेसांस टाइम पीरियड का यूरोप है। इसका थीम जो है पूरे नेचुरल और एथिकल स्कूल का वो है taming of man and nature through reason. Immutable rights की बात करता है। इम्यूटेबल राइट्स का मतलब होता है कि आप उनको चेंज नहीं कर सकते या वो चेंज बहुत मुश्किल से होते हैं। तो इस पर्टिकुलर इन दो स्कूल्स में जो भी जूरिस्ट आएँगे, उनकी जो भी बुक आएगी, उनका मेन फोकस किस पर होगा? कॉमन बात है, फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पर होगा, लॉ एंड मोरालिटी पर होगा, एथिक्स एंड मोरालिटी पर होगा, प्रॉपर्टी राइट्स की बात करेंगे, वाइफ्स एंड स्लेव्स का स्टेटस होगा, separation of law as it is from law as it ought to be पर होगा और separation of church and state होगा। तो चलिए अब देखते हैं सारे जूरिस्ट को। सबसे पहले आते हैं प्लेटो। एंशिएंट ग्रीस में एथेंस सिटी के रहने वाले हैं। तीन बुक्स हैं इनके जो बहुत, तीन बुक्स हैं जो इन्होंने लिखी हैं, the Republic, the Statesman and Laws. The Republic सबसे ज़्यादा फेमस है, जिसका मतलब ग्रीक लैटिन में होता है जस्टिस। तो बेसिकली बुक का नाम क्या हो गया? द थ्योरी ऑफ जस्टिस और द जस्टिस। बुक की समरी भी देख लेते हैं। ये थ्योरी, ये जो बुक है, ये आइडिया ऑफ जस्टिस के बारे में बात करती है। आइडियल स्टेट कैसा होना चाहिए, सोशल फैब्रिक कैसा होना चाहिए, प्रॉपर्टी का एक्विजिशन कैसे होना चाहिए, सब कुछ कैसे होना चाहिए, ऑट टू बी। तो फिलोसॉफिकल अप्रोच है सारी की सारी। इन्हें फादर ऑफ पॉलिटिकल फिलोसफी भी कहते हैं। इन्होंने अपनी बुक स्टेट्समैन में पहली बार टर्म यूज़ करी थी रूल ऑफ मैन। नेक्स्ट आते हैं अरिस्टोटल। अरिस्टोटल प्लेटो की एकेडमी में पढ़ने के लिए आए थे, फिर अलेक्जेंडर को पढ़ाने के लिए चले गए और जब उसके पापा की डेथ के बाद अलेक्जेंडर ने राजपाट संभाल लिया तो फिर एथेंस वापस आ गए। ज़्यादातर स्टेटस क्यों मेंटेन करते थे, चीज़ें जैसी हैं वैसे ही देखते थे रादर दैन कैसी होनी चाहिए। एग्जिस्टिंग स्टेट ऑफ अफेयर्स को एनालाइज करते थे, फिर अपनी ओपिनियन देते थे। फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस कहते हैं इन्हें। फेमस बुक है इनकी द पॉलिटिक्स, जो एक रीजन और एनालिटिकल अप्रोच पर बेस्ड है। इसीलिए आज भी ज्यूरिस्ट पहली प्रायोरिटी पर इनकी किताब पढ़ना प्रेफर करते हैं। उस टाइम की एथेंस की सोसाइटी को एनालाइज करके लिखी हुई किताब है। रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस की बात करते हैं, करेक्टिव जस्टिस के बारे में बताते हैं, जैसे हमारे आर्टिकल 15 है कॉन्स्टिट्यूशन का, डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस पर बेस्ड है। और टॉर्ट्स में जो हम कंपनसेशन का प्रिंसिपल पढ़ते हैं या सिविल रॉन्ग्स में कंपनसेशन का जो हम प्रिंसिपल पढ़ते हैं वो करेक्टिव जस्टिस पर बेस्ड है।
रेवोल्यूशन की थ्योरी इनकी बहुत फ़ेमस है। रेवोल्यूशन का मतलब इनके लिए कोई बहुत बड़ी बड़ी क्रांति करना नहीं है, बल्कि छोटे छोटे स्टेप्स से भी रेवोल्यूशन होती हैं। जैसे अगर मैं आपको समझाऊं तो अगर कोई बंदा अपना फ़ोन जियो से एयरटेल में पोर्ट करवा ले तो अरिस्टोटल के हिसाब से वो भी एक रेवोल्यूशन है। ये रूलर्स की ट्रेनिंग पर एम्फेसाइज करते हैं, अधिकारों की बात करते हैं और डाइसिंग अंकल ने इन्हीं से रूल ऑफ़ लॉ का आइडिया बोरो करके उसे मॉडिफाई करके हमें पेश करा था। नेक्स्ट आते हैं सिसरो। सिसरो रोम के पहले ऐसे जूरिस्ट हैं जिन्होंने ग्रीक फिलोसफी को रोम में इंट्रोड्यूस करा था। इन्हें एंशियंट रोम का मोस्ट वर्सेटाइल माइंड भी कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने लेटिन फिलोसॉफिकल वोकेबलरी क्रिएट करी थी। जैसे जो हम लीगल मैक्सिम्स पढ़ते हैं, जैसे रेस इप्सा लॉक्यूटर जो है, ये टर्म जो है, ये जो फ्रेज है, ये सिसरो ने अपने दोस्त को डिफेंड करते हुए यूज़ करा था, क्रिएट करा था। इनकी जो फ़ेमस बुक्स हैं वो तीन हैं। पहली है डी रिपब्लिका, वो कॉमनवेल्थ पर है, डी लेगिबस वो लॉज पर है और डी ऑफिसेस वो ड्यूटीज़ पर है। अब शुरू होता है हमारा Philosophical School रेनेसांस पीरियड का। तो इनके सबसे पहले जो बंदे हम डिस्कस करने वाले हैं, जूरिस्ट जो हैं, वो हैं थॉमस हॉब्स। रेनेसांस पीरियड के जूरिस्ट हैं, स्कॉलर हैं, फिलोसफर हैं, जो भी आप इन्हें कह लें। इन्हें founding father of modern political philosophy भी कहते हैं। गैलीलियो से ये इतने इन्फ्लुएंस्ड हैं कि लिटरली इन्हें ये लगता है कि ज्योमेट्री से पॉलिटिकल और मॉरल प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। आदमी को ज़रा सेल्फ सेंटर्ड और ईगोइस्टिक, आइसोलेटेड मानते हैं, इसीलिए एब्सोल्यूट मोनार्की को प्रेफर करते हैं। इनकी सबसे फ़ेमस बुक है लिवाइथन, लिवियाथान भी बोलते हैं, जिसकी वजह से इन्हें इंग्लैंड छोड़कर भागना पड़ा था। कारण ये था कि राजा नाराज़ हो गया था क्योंकि इन्होंने अपनी बुक में स्टेट और चर्च के सेपरेशन की बात कर दी थी। नेक्स्ट आते हैं जॉन लॉक। जॉन लॉक भी इंग्लैंड के रहने वाले हैं। इन्हें फादर ऑफ लिबरलिज्म भी कहते हैं। चर्च और स्टेट को मिक्स करते हुए तानाशाही जो जेम्स टू ने इंग्लैंड में करी थी और उसे सत्ता से, पावर से हटाकर जब प्रोटेस्टेंट बेटी मैरी और उसके Dutch husband William of Orange की अपॉइंटमेंट हुई थी, तो उन सब के बारे में इन्होंने अपनी ओपिनियंस अपनी book true treatise of government में दी है। बुक का पूरा फोकस राजा की ड्यूटीज़, सिटीजन्स के rights, political equality, democracy, individual liberty पर है। जब कॉलोनीज शुरू हुई थी, जब कॉलोनाइजेशन शुरू हुआ था, तो जो कॉलोनिस्ट थे उन्होंने जॉन लॉक का इनएलिनिएबल राइट्स का आइडिया बोरो करा था। और पॉपुलर सॉवरेनिटी, जिसे हम राइट टू वोट कहते हैं या पॉलिटिकल इक्वालिटी की बात भी करते हैं, वो भी पॉपुलर आइडिया जॉन लॉक का ही है। इनका मानना था कि basic law of nature mankind की प्रिजर्वेशन के लिए होनी चाहिए। नेक्स्ट आते हैं जॉन जॉक रूसो, स्विट्ज़रलैंड के हैं और फ्रेंच रेवोल्यूशन के लीडर हैं। तीन बुक्स हैं इनकी मेन।
Discourse on the origin of inequality, the social contract and confessions. सारी किताबें एक ही सेंट्रल थीम पर बेस्ड हैं, social contract theory, general will की theory, popular sovereignty, natural and civil rights के बीच का डिफरेंस और अच्छी सरकार कैसी होनी चाहिए, ये सब बातें हैं इनकी किताबों में। इन्हें प्रॉफिट ऑफ मॉडर्न टोटलिटेरियनिज्म भी कहा जाता है। नेक्स्ट जूरिस्ट जो है वो है इमैनुअल कैंट, जर्मन के स्कॉलर हैं, रूसो से इन्फ्लुएंस्ड हैं, तो डेफिनेटली उनकी जनरल विल की थ्योरी को मॉडिफाई करके अपनी किताब में पेश करते हैं। बुक का नाम है critique of pure reason. Book morality के थीम पर बेस्ड है और इन्होंने मोरालिटी को दो पार्ट्स में डिवाइड करा है, सुप्रीम मोरालिटी जिसको ये कैटेगोरिकल इम्पेरेटिव कहते हैं, और जो डेली हमारी ड्यूटीज़ हैं उनको परफॉर्म करने के बाद जो कॉन्सिक्वेंसेज हम फेस करते हैं उनको ये डिओंटोलॉजिकल मॉरल थ्योरी कहते हैं। इन्हें father of modern ethical school भी कहते हैं। जितने भी फेमिनिस्ट फिलोसफर्स हैं वो बेसिकली कैंटियन एथिक्स को यूज़ करते हैं प्रोस्टिट्यूशन और पोर्नोग्राफी को क्रिटिसाइज़ करने के लिए। नेक्स्ट जूरिस्ट हैं हमारे रुडोल्फ स्टैमलर, जर्मनी के स्कॉलर हैं, कैंटियन एथिक्स को ही नई तरीके से पेश करते हैं, इसलिए इन्हें नियो कैंटियन भी कहते हैं। इनकी बुक का इंग्लिश का नाम बता रही हूँ, जो जर्मन नाम है वो मेरे को प्रोनाउंस नहीं करना आ रहा था, उसके लिए I am sorry. बुक का नाम है थ्योरी ऑफ जस्टिस। बुक का पूरा थीम है आपका लॉ और इकोनॉमिक्स का बीच में रिलेशनशिप क्या है। बेसिकली दो आइडियाज़ हैं जो पूरी बुक में इन्होंने डिस्कस करे हैं। पहला है प्रिंसिपल ऑफ रिस्पेक्ट, दूसरा है principle of community participation. Law का पर्पस किसी एक को नहीं बल्कि सबको प्रोटेक्ट करने का होता है। इनकी बुक में जस्टिस का जो आइडिया है वो एक थ्योरेटिकल डिबेट है जो कि टोटली अनअचीवेबल है। नेक्स्ट है हमारे जॉन रॉल्स, यूएसए के मॉरल पॉलिटिकल फिलोसोफर हैं, लिबरल ट्रेडिशन की आइडियोलॉजी पर काम करते हैं। इनकी बुक का नाम है theory of justice, Kantian ethics पर ही बेस्ड ही है। यूटिलिटेरियन का ऑल्टरनेटिव थ्योरी देते हैं, तो बेसिकली बेंथम को, जॉन स्टुअर्ट मिल को, को क्रिटिसाइज करते हैं। डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस का इम्प्लीमेंटेशन कैसे होना चाहिए इसके बारे में इन्होंने दो प्रिंसिपल बताए हैं। पहला प्रिंसिपल है लिबर्टी प्रिंसिपल, इक्वल जिसका मतलब है, पहला प्रिंसिपल है लिबर्टी प्रिंसिपल जिसका मतलब है इक्वल बेसिक राइट्स। एग्जाम्पल के तौर पर आप आर्टिकल 39 ले सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का। और सेकंड प्रिंसिपल है इनका difference principle, that is distributive justice, equal opportunity for all. जैसे आप कह सकते हैं आर्टिकल 16 है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का है। तो ओवरऑल ये egalitarian theory of moral conduct को एंकरेज करते हैं। नेक्स्ट अंकल हैं हमारे फ्रांसिस जिनी, फ्रांस के हैं। स्टैमलर से इन्फ्लुएंस्ड हैं, इनडायरेक्टली स्टैमलर से इन्फ्लुएंस है तो स्टैमलर कैंटियन एथिक्स से इन्फ्लुएंस्ड है तो इनडायरेक्टली कैंटियन एथिक्स पर ही काम करते हैं। इनकी कोई बुक नहीं है, दो एसेस हैं इनके। पहला एसे है method of interpretation and sources in positive law और दूसरा एसे है the negative critique of traditional methods. Basically ये नेचुरल लॉ को पॉजिटिव लॉ के साथ बैलेंस कर देते हैं और कोर्ट्स को इंटरप्रिटेशन करने के लिए डिफरेंट रूल्स को अप्लाई करने के लिए एंकरेज करते हैं।
नेक्स्ट है हमारे जूरिस्ट जोसेफ कोलर। जर्मन के स्कॉलर हैं, फेमस बुक है फिलोसफी ऑफ लॉ। पूरा फोकस इनका comparative history of civil law, international law पर है। नेक्स्ट है क्लेरेंस मॉरिस। इनके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं लिखा हुआ कहीं पर, पर हाँ इनकी बुक ज़रूर रेफर करी जाती है यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया में। बुक का नाम है justification of the justification of law. Main theme इनका है सोशल एस्पिरेशंस। नेक्स्ट जूरिस्ट है हमारे जॉन फिनिस, ऑस्ट्रेलिया के जूरिस्ट हैं। बुक का नाम है natural law and natural right. Middle ages के सेंट एक्विनास के डिवाइन लॉ को थीम बनाकर सेवन बेसिक ह्यूमन गुड्स के बारे में बताते हैं, जैसे life, knowledge, friendship, play, aesthetic experience, practical reasonableness and religion. तो प्रैक्टिकल लाइफ में हम सब कैसे रहते हैं, यही आइडिया इनकी बुक में भी दिखता है। नेक्स्ट जूरिस्ट हैं हमारे जिरोम हॉल, यूएसए के जूरिस्ट हैं। फेमस बुक है इनकी living law of democratic society, integrative jurisprudence and comparative law and social theory. इन्होंने पॉजिटिव, सोशल, नेचुरल सारे स्कूल्स के थीम को कंबाइन कर दिया है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। वन लाइनर्स भी तभी समझ आते हैं जब हमें कुछ तो बेसिक पता हो, और मैंने वो ही बेसिक्स आपके साथ शेयर करे हैं। आपको कैसा लगा आप अपनी ओपिनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।